हेलो फ्रेंड्स मैं संतोस और स्वागत आपको ओनलेंटेक सपोर्ट यूटूब चैनल में फ्रेंड्स आज का टपी में मैं आपको बताऊंगा गूगल प्ले कॉंसोल का एक निव अपडेट के बारे में इसलिए ये वीडियो को ध्यान से लाश्ट देखते रहिए नहीं तो आपका गूगल प्ले स्टोर एकाउंट से अप्लिकेशन को रिमूब कर दिया जाएगा 1 डिसेंबर 2019 के बाद तो उससे पहले आपका अप्लिकेशन ने ये वाला चेंजस कर लेना चाहिए जो आज मैं बताऊंगा तो चलिए बीना टाइम वेस्ट करके वीडियो को स्टार्ट करते हैं एप्लिकेशन डेवलोपमेट और एडसेंज और गूगल प्ले कॉनसुल प्रोब्लेम सलुशन का हर वीडियो इस चैनल में मिलता रहेगा इसलिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजे और बेल आइकन को भी जरूर दबा लिजे लाट्टेस्ट अप्डेट सब सब पहले पाने के लिए फ्रेंट्स जब अब गूगल प्ले स्टोर में एप्लिकेशन पॉब्लिस या अप्डेट करने के लिए अप्लिकेशन का रिलिज मैनेजमेंट को खोलते हो अगर आपका अप्लिकेशन का वर्जन कोड दो और दो से कम है तो आपका अप्लिकेशन में एक अलर्ट सो करता है अगर आपका अप्लिकेशन का वर्जन कोड तीन और तीन से ज़्यादा है तो आपका application में ये वाला alert show नहीं कर रहा है और एक बात अगर आप new application Google Play Store में publish करना चाते हो तो ये वीडियो को आपको पूरा देखना चाहिए बिना skip करके क्योंकि आज जो ये वीडियो में आपका application का old version का problem solution हो जाएगा तो friends ये वाला जो notice जो आता है इसमें देखिए clearly लिखा गया है we have detected your app is using an old version of the Google developer API from December 1, 2019 version 1 and 2 of this API will no longer be available update to version 3 before this date इसका मतलब 1 December के बाद minimum application का version 3 होना चाहिए अगर 3 से काम है तो आपका application को play store से remove कर देजाएगा 1 December के बाद इसलिए आपको application को version code 3 से update कर दीजिए 1 December 2019 से पहले अगर आप चाते हो कि new application publish करने के लिए तो version code को 3 से set करके application बना कर play store में publish करिए आपका application में ये वाला alert show नहीं करेगा तो version code को set करने के लिए application का project को open कर दीजिए जो platform में आप काम करते हो project open होने के बाद screen 1 का properties में आ जाईए और सबसे निचे जो version code version name है ये दोनों को 3 या 3 से ज़्यादा रखिए और आपका application में जो changes करना के लिए चाते हो तो change करके आपका application को update कर लिजे google play store में अगर आपको पता नहीं कि के इस तरह google play store में application को update करते हैं तो इसके उपर मैं एक separate video बनाया हूँ आप उपर i button के उपर क्लिक करके वो वीडियो को देख सकते हो अगर इसके उपर कोई doubt है तो निचे comment box में लेक दिजे मैं आपको full support करूँगा तो मुझे उमीद है कि आपको पता चल गया होगा कि इस तरह ये वाला problem को solve किया जाता है और हमारे चैनल को subscribe कर लिजे और bell icon को भी जरू दबा लिजे latest update सबसे पहले बाने के लिए वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज लाइक के और share कर दिजे फिर मिलते हैं किसी ने वीडियो के साथ so finally thanks for watching